हेलो, CLASS TWO, विषय हिंदी व्याकरण। बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाऊंगी अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। ये आपकी पुनरावृत्ति है। आप इसे साफ-साफ अपनी कॉपी में लिखेंगे और इसे याद भी कर लेंगे। तो चले शुरू करें। जो पत्र बांटता है उसको क्या कहते हैं? डाकिया। तो हमने बहुत सारे शब्द लिखे, जो पत्र बांटता है, और उसके बदले में एक शब्द हमने लिखा डाकिया। जो कपड़े सिलता है वो दर्जी कहलाता है, उसे क्या कहेंगे? दर्जी। आप यहाँ चित्र में देख रहे हैं, ऊपर के चित्र में डाकिया चिट्ठी लेकर आया है, तो जो पत्र बांटता है वो डाकिया हो गया। दर्जी कपड़े सिल रहा है, तो जो कपड़े सिलता है वो दर्जी हो गया। यहाँ है, यहाँ इलाज हो रहा है, इलाज हो रहा है तो जहाँ इलाज होता है उसे क्या कहते हैं? अस्पताल। जहाँ पढ़ने जाते हैं पाठशाला। तो ये चित्र आप देख रहे हैं, इसके अनुसार ये सारी जानकारी आपको दी गई है। अब हम आगे बढ़ते हैं। एक तरफ हमने लिखा है अनेक शब्द और उसके बदले में एक तरफ लिखा है हमने एक शब्द। तो आप ध्यान से सुनिए। जो जूते ठीक करता है, जो जूते की मरम्मत करता है या जूते ठीक करता है, उसको हम क्या बोलेंगे? मोची। जो सेना में काम करता है उसको कहते हैं सैनिक। जो खेती करता है वह किसान कहलाता है। जो कविता लिखता है वो कवि कहलाता है। जो बगीचे की देखभाल करता है माली होता है। जो मिट्टी के बर्तन बनाता है वो कुम्हार कहलाता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि अनेक शब्दों को मिलाकर एक शब्द बनाया जा सकता है, लिखा जा सकता है, जो आपको सुविधा होगी पढ़ने में और लिखने में। तो चलिए फिर से एक बार शुरू करते हैं, एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। जो पत्र बांटता है डाकिया, जो पत्र बांटता है डाकिया, जो कपड़े सिलता है दर्जी, जहाँ इलाज होता है अस्पताल, जहाँ पढ़ने जाते हैं पाठशाला, जो जूते ठीक करता है मोची, जो सेना में काम करता है सैनिक, जो खेती करता है वो किसान, जो कविता लिखता है वो कवि, जो बगीचे की देखभाल करता है माली, जो मिट्टी के बर्तन बनाता है कुम्हार। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगी, तब तक के लिए धन्यवाद।